नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज चौवालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। वर्तमान समय में ये विदेश में है, काफ़ी दिनों से विदेश में है और कुछ चीज़ें ठीक नहीं चल रही, ज़िंदगी पर थोड़ी परेशानी चल रही और जिसको लेकर ये काफ़ी चिंतित है और काफ़ी असमंजस में है कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी। पिछले ज़िंदगी बहुत अच्छी रही है, बहुत तरक्की की है इन्होंने, लेकिन आगे के लिए अब बड़े चिंतित हैं। तो इनको जानना है, गुरुजी ये बताइए कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी और लाइफ में क्या कुछ कर पाऊँगा और ये समस्याएँ आई क्यों और हथेली पर क्या कुछ अच्छी खराब अवस्था मौजूद है और क्या करना उचित रहेगा, क्या करना उचित नहीं रहेगा। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम टिप्पणी करेंगे और आपकी हथेली पर बनने वाले हर वो अवस्था पर विचार करेंगे जिसके माध्यम से आपकी ज़िंदगी को पूर्णता बताया जाएगा। तो सबसे पहली चीज़, इनकी हथेली बड़ी शानदार है, कमाल की भाग्य रेखा। पहले पॉजिटिव चीज़ से शुरुआत करते हैं, फिर आपके नेगेटिव चीज़ को देखेंगे, तीसरे आपके क्वेश्चंस पर चलेंगे और चौथे आपके हथेली का विश्लेषण करेंगे। तो चार तरीके से आपकी हथेली को देखा जाएगा और बिल्कुल भी चिंता मत करिए, ईश्वर पर भरोसा रखिए और ईश्वर आपकी सारी इच्छा की पूर्ति करेंगे, ईश्वर आपको बहुत सम्मान प्रदान करेंगे, ईश्वर आपके सारे कष्ट को हरेंगे। किसी भी प्रकार के खराब समय में बिल्कुल भी विश्वास मत उठाइए, आप जिस भी ईश्वर को मानते हैं, और कोशिश यही करना है कि हिम्मत बनाए रखना है। खराब समय का पूर्णता वजह आपकी हथेली पर मुझे दिख गया और ये पिछले दो वर्षों से तकलीफ दिख रही है हमें, बहुत तकलीफ वाली। तो पहले पॉजिटिव चीज़ को दिखाते हैं और नेगेटिव चीज़ के साथ हम क्वेश्चंस को लेकर चलेंगे, चीज़ों को दिखाएंगे। तो इसके लिए मैं इनका दूसरा पिक आपको दिखाना चाहूँगा। ये सारा पिक इनका ही है, इस पिक्चर चीज़ें समझ में आएंगी। अब जिस भाग्य रेखा की मैं बात कर रहा था, ये देखो, एक शानदार भाग्य रेखा कहाँ से गई, यहाँ पर से देखो। एक भाग्य रेखा ये हो गई, एक भाग्य रेखा ये हो गई जो विदेशी धरती से धन लाभ को दिखाती है और ये बहुत दिनों से विदेश में है। और एक भाग्य रेखा आपकी ये देख लो, और आगे एक भाग्य रेखा ये देख लो, और यहां से एक और भाग्य रेखा आपके हथेली पर मौजूद, मतलब कमाल की खतरनाक भाग्य रेखा, जबरदस्त। और जीवन रेखा पर प्रोग्रेस लाइन बहुत ही उम्दा, लेकिन वो आयु अभी आपकी आने वाली है। और ये सब कुछ यात्रा के योग है, पॉजिटिव है। और मंगल पर्वत पे बन रहा प्रॉपर स्टार साइन, ये नॉर्मल नहीं है, ये बहुत उम्दा इंडिकेशन है किसी के भी हथेली पर बनने वाला। बृहस्पति पर भी एक प्रॉपर स्टार बन रहा है, ये नॉर्मल नहीं है, ये नॉर्मल नहीं है, ये भी बहुत तगड़ा इंडिकेशन। और एक जबरदस्त आपकी सूर्य रेखा बन रही है और आगे भी एक बुध रेखा आपके हथेली पर बन रही है, बढ़िया बन रही है, ये भी देख लो अच्छी बन रही है। तो ये सारी पॉजिटिविटी इनके हाथ पर है।
तो कुछ लोगों का मत हो सकता है गुरुजी इतनी ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ें हथेली पर मौजूद है तो निसंदेह ये करोड़ों के मालिक होंगे। समझना मेरी बात। कुछ लोगों के मन में ये दुविधाएँ आ सकती हैं या फिर ये सोच सकते हैं वो कि इतनी अच्छी पॉजिटिविटी है तो ये करोड़ों के मालिक होंगे। मेरा कहना है ये नहीं होंगे। इनकी आगे बहुत अच्छी तरक्की है, लेकिन वर्तमान समय में स्थिति ठीक नहीं है और विगत अपने ज़िंदगी को जितने वर्षों ये बिताए हैं, मतलब 22 वर्ष के बाद, 22 वर्ष के बाद इनकी तरक्की हुई है, पैसा वैसा कमाया है, लेकिन तरक्की उस लेवल की नहीं हुई। इसका रीज़न क्या था? इतनी अच्छी अवस्था होने के बावजूद भी समझना तो इसको है ना। देखिए क्या होता है ना, मैं अपने वीडियोस में प्राय एक बात का चर्चा करता हूँ कि आप सिर्फ रेखाओं पर चलेंगे तो palmistry का ज्ञान आप में परिपूर्ण नहीं है, मतलब आप में पूर्ण ज्ञान नहीं है palmistry का। अगर कोई भी व्यक्ति सिर्फ रेखाओं को लेकर चलता है तो, अगर कोई भी व्यक्ति रेखाओं को लेकर चलेगा तो इनको करोड़पति घोषित कर देना चाहिए, लेकिन ये नहीं है। इसका एक महत्वपूर्ण रीज़न है, मैं अपने प्राय वीडियोस में समझाने का प्रयास करता हूँ कि सिर्फ रेखाओं से आप करोड़ों या अरबोपति नहीं बनते, आपके प्लैनेट्स अच्छे होने चाहिए, ये निहायती ज़रूरी है, ये निहायती ज़रूरी है। जब तक आपके प्लैनेट्स अच्छे नहीं होंगे तब तक उसकी महादशा अंतर्दशा माइंड ब्लोइंग नहीं चलेगी, और जब तक माइंड ब्लोइंग महादशा अंतर्दशा से आप गुजरेंगे नहीं तब तक धन क्या एक रुपए नहीं आएँगे आपके पास। रेखाएँ हैं तो ये विदेश में है, पैसा कमाया, खर्च हुआ, कमा रहे, जिंदगी जी रहे हैं, मस्त लाइफ जी रहे हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बात वही है ना कि जमा करना और एक स्टेबिलिटी आना वो बड़ी मुश्किल होती है। बिना किसी आपके प्लैनेट्स में अगर स्ट्रेंथ ना हो तो बिना एक परसेंट भी चांसेस नहीं है कि आपके ज़िंदगी में कोई स्टेबिलिटी आएगी, एक परसेंट भी चांसेस नहीं है। तो प्लैनेट्स आपकी काफ़ी अच्छी होने चाहिए, ये निहायती ज़रूरी है किसी भी हथेली का जब आप विश्लेषण करो। तो यही एक वजह इनके हाथ पर रही थी। तो ये एक महत्वपूर्ण रीज़न था जिसके एवज में अभी भी ये परेशान है, नहीं तो चौवालीस साल की आयु है, परेशान होने की क्या बात है। अगर मान लिया जाए आप करोड़ों कमा लोगे तो आपके पास इतने पैसे तो रहेंगे ना कि आप उसको सेव कर पाओ या फिर अपनी ज़िंदगी को जी पाओ बढ़िया से, मतलब कोई घाटा भी लगे तो कोई दिक्कत नहीं है, इतने सेविंग्स आपके पास तो होने चाहिए ना। लेकिन वो नहीं थी क्योंकि मेन रीज़न था। अब मैं वो रीज़न आपको दिखाता हूँ। बृहस्पति पूरी डैमेज जा रही है, आपकी सन मरकरी भी बहुत ताकतवर नहीं है, लाइंस बहुत अच्छे हैं, कोई अच्छे कर्म रहे होंगे आपके जो आपको सपोर्ट कर रही हैं। तो ये दो प्लैनेट्स मुख्य प्लैनेट होते हैं किसी के भी हथेली पर। अगर यही दो वीक अवस्था में रहेगी तो प्रॉब्लम्स आएँगी। देखो क्या है ना, यहाँ पर तारीफ मत सुनो, यहाँ पर सच्चाई जानो ताकि उसके लिए कुछ उपाय कर पाओ, जिंदगी ठीक कर पाओ। तो ये जानना जरूरी है बेसिकली। तो दो प्लैनेट्स बड़े गड़बड़ अवस्था में थे।
अभी हम नेगेटिव चीज़ पर आएँगे तो इसके फल को बताएँगे, लेकिन अच्छी पॉजिटिविटी है। इसी के आधार पर एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, ऐसी अवस्था किसी भी व्यक्ति के हाथ पर हो और मूलतः सात ग्रह अच्छे कंडीशंस में हो तो आप करोड़पति बनोगे, अरबोपति बनोगे, ये मेरी गारंटी है। आपके साथ किसी भी स्टाम्प पेपर पर साइन करा लो, लेकिन क्या रहना चाहिए कि आपके प्लैनेट्स अच्छे होने चाहिए, जो बेसिकली राजयोग कारक अवस्था को दर्शाती है, जिंदगी पर कंफर्टेबल लाइफ को, जिंदगी आपकी कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतेगी, इस चीज को दर्शाती है। तो ये चीजें आपने समझ ली, ये पॉजिटिविटी थी। अब बात करते हैं समस्याएँ चल क्यों रही हैं, ये भी एक अहम क्वेश्चन है। तो ये भी इनका एक क्लियर पिक ही हमारे पास आया है। तो देखिए, जिस नेगेटिविटी की मैं बात कर रहा था, नेगेटिव चीज़ों की, तो एक बहुत ही वीक बृहस्पति जो व्यक्ति को कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में बड़ी तकलीफ इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में असफल रहते हैं, बहुत अच्छी सफलता नहीं मिलती और बहुत कमाने के बावजूद भी जिंदगी पर पैसे के मामले में क्राइसिस बनी रहती है। चाहे विदेश में रहो या फिर इंडिया के किसी और कोने में रहो या फिर कहीं भी रहो, फर्क नहीं पड़ता। मैटर ये करता है कि आपके प्लैनेट्स कैसे हैं। तो बृहस्पति को लेके ये एक बेहतर परेशानी मुझे इंडिकेट कर रही थी आपकी हथेली, जहाँ पर से ऐसे जातक के ज़िंदगी में कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में बड़ी समस्याएँ आती हैं। तो ये एक बृहस्पति का नेगेटिव इंपैक्ट था जिसके लिए मैं आपको रेमेडीज दे दूँगा। बाकी सन मरकरी अच्छी है तो उच्च अधिकारी बनने में समस्याएँ, किसी भी का किसी भी कार्य को करेंगे तो उसका जो सम्मान आपको मिलना चाहिए वो आपको नहीं मिल पाएगा, चाहे आप उसके लिए अपना जान ही क्यों ना लगा दो। ये एक अहम समस्या रहती है किसी भी जातक के ज़िंदगी पर। हालाँकि इसके लिए भी मैं उपाय दे दूँगा। तो दो मूल ग्रह जो आपके ज़िंदगी का सूत्र धारक होते हैं, आपके ज़िंदगी का निर्णायक होते हैं, आपके ज़िंदगी को लेके जिसके आधार पर टिप्पणी की जाती है, आपका सूर्य जो आपको मान सम्मान प्रतिष्ठा देता है, और आपकी बृहस्पति जो आपको ज्ञान प्रदान करता है, ज़िंदगी पर आगे बढ़ने का एक प्रेरणा देता है और आपको लाइफ में आगे भी बढ़ाता है। क्योंकि अगर आप में ज्ञान है, आप में समझदारी है, तो ज़िंदगी में कुछ अच्छा कर ही पाओगे, ना का तो बात ही नहीं है। तो दोनों ही प्लैनेट्स आपके वीक थे, ये एक अहम समस्या बनी थी। इसको हम बेहतर नेगेटिविटी के रूप से रिप्रेजेंट करना चाहेंगे और ये बताना चाहेंगे। इसके लिए मैं आपको उपाय दे दूँगा और यथाशीघ्र आपकी ज़िंदगी को ठीक करने का मैं प्रयास करूँगा। तो ये इनकी हथेली पर दो नेगेटिविटी थी और प्रॉब्लम्स अभी ज़्यादा इसलिए आप फेस कर रहे हैं। एक तो बेहतर नेगेटिविटी थी जो आपके सीधा करियर पर असर कर रही है, चाहे वो सूर्य की दुष्कृपा हो या बृहस्पति की दुष्कृपा हो, सीधा सीधा आपके करियर पर वार कर रही है। और वहीं पर से एक राहु रेखा थी जो भी जो आपको और तकलीफ प्रदान कर रही है। जितनी राहु रेखा है ना, ये आपको मूलतः तकलीफ प्रदान कर रही है, जहाँ पर से प्रॉब्लम्स को ये बता रही है। अभी मैं एजेस वाइज चीज़ों को बताऊँगा।
तो निश्चिंत रहिए आप। तो चलिए अभी इनके नेगेटिव चीज़ें हो गई, अब आगे के प्रश्न की तरफ। तो अभी मैं इनके जीवन रेखा को कवर कर देता हूँ, चीज़ें मूलतः स्पष्ट हो जाएंगे, निश्चिंत रहिएगा आप। तो इस पिक से मैं करना चाहूँगा, बचपन में भी तकलीफ ही रहा है क्योंकि जैसे आपके बृहस्पति थे ये तकलीफ कोई दर्शाती है, लेकिन कुछ ट्रायंगल्स भी थे, जैसे तैसे अपने डिग्री को पूरा किया और जीवन में आगे बढ़ने के लिए एक प्रयास किया आपने, और कहीं ना कहीं कुछ कार्य आपका हो गया, लाख परेशानी आई फिर भी कार्य होते हुए नजर आ रहा था हमें। तो ये बचपन में प्रगति के योग थे भी नहीं भी थे, मतलब बचपन ठीक ठाक ठीक ठाक रहा है, बहुत अच्छा भी नहीं रहा है, लेकिन ठीक ठाक ज़रूर रहा है। फिर आगे देख लो, आपकी 21वें वर्ष में एक तरक्की थी, उसके बाद जीवन स्मूथ चली। एक दिक्कतें आपके 26वें वर्ष में थी, एक 28वें वर्ष में तरक्की थी, और एक बड़ी तरक्की आपके 33वें वर्ष की आयु में थी, और यहाँ पर ये बड़ी तरक्की आपकी एक ये 35वें वर्ष की आयु में थी, और एक दिक्कतें आपकी देख लो कंप्लीटली मुझे तैंतालीसवें साल की आयु में दिख रही थी, बयालीस तैंतालीसवें साल की आयु में, और एक हल्की आपकी चौवालीसवें साल की आयु में भी एक तकलीफ था। लेकिन आगे एक पैंतालीस छियालीसवें वर्ष में बड़ी तरक्की, अड़तालीसवें वर्ष में एक तरक्की, फिर तकरीबन पचासवें में एक तरक्की, पचपनवें में एक तरक्की, पचपन के बाद तकरीबन आपके अंठावन तक बड़ी बड़ी यात्राएं, विदेशी धरती से धन लाभ, और यहाँ पर से एक ट्रायंगल्स है। तो उसके बाद की ज़िंदगी मूलतः अच्छी रहेगी। साढ़े दो साल का और तकलीफ है, आगे भी आपकी यात्रा के लाइंस बने और ज़बरदस्त, मतलब ज़िंदगी आपकी बदल जाएगी दो साल के बाद। ज़िंदगी पर अच्छी सुविधा मुझे दिख रही है, अच्छी चीज़ें मुझे दिख रही है, जहाँ पर से ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी पर कुछ अच्छा कर पाते हैं, इनको सम्मानजनक पद की प्राप्ति होती है। ज़िंदगी पर जो क्राइसिस आप देख रहे हैं, जिस समस्या से आप गुजर रहे हैं, उस समस्या से आप निकल जाते हैं और आगे कुछ बड़ा कार्य कर लेते हैं। तो बहुत बड़ी खुशखबरी मैं आपके लिए दे रहा हूं कि आगे की ज़िंदगी आपकी मूलतः अच्छी है, जहां पर से आपकी अच्छी ज़िंदगी का ये परिचय करा रही है। तो निश्चिंत हो जाइए, बिल्कुल भी चिंता ना करें। जो कुछ समय खराब है साल दो साल का, उसके लिए मैं बेहतर उपाय का सजेशन आपको दे दूंगा। तो ये इनके कुछ क्वेश्चंस थे, पॉजिटिव नेगेटिव अवस्थाएं थी। अभी इनके हथेली का हम पूर्णतः विश्लेषण करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। सबसे पहले इनका पाम स्क्वायर शेप का पाम है, मध्यम एज के बाद सफलता को पाते हैं और सारे ही प्लैनेट्स में मूलतः स्ट्रेंथ है, बहुत ज़्यादा तो नहीं, मूलतः नॉर्मल है। पचास परसेंट राजयोग का फल हो रहा है, ज़िंदगी अच्छी बीतती है और गद्देदार अवस्था है। गुलाबी हथेली है, धन को अट्रैक्ट करती है, मूलतः पैसे की दिक्कत नहीं होती, चाहे आप खराब समय से गुजरो या अच्छे समय से, आपके पास पैसे कहीं ना कहीं से आ ही जाएंगे। कहने का संबंध है, अच्छे समय में तो पैसे आएंगे ही आएंगे और ख़राब समय भी आने के काफ़ी अच्छे चांसेस हैं।
थंब, स्ट्रांग थंब है, स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है। ऐसे व्यक्ति की पर्सनैलिटी बिल्कुल भी झुकने वाली नहीं होती। बहुत शानदार, जानदार, धमाकेदार पर्सनैलिटी। ऐसे लोग अपने कार्य को करने जानते हैं और बड़ी ईमानदारी से करते हैं। इच्छा शक्ति बहुत अच्छी है और युवा आकृति। जब भी आपको सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी ज़रूर कहीं ना कहीं से मिल जाएगी। ईश्वर की कसीम कृपा आपके ऊपर बनी है। बाकी ये डिज़ायर्स के काफ़ी अच्छे लाइन्स, तो व्यक्ति डिज़ायरेबल पर्सनैलिटी के होते हैं। डिज़ायर्स उम्दा अमाउंट में हमें दिख रहे हैं। यहाँ पर ये एक स्टार भी है, तो अपनी ज़िंदगी पर जो भी है अपनी इच्छा शक्ति के दम पर है। ऐसे लोग की इच्छा शक्ति बहुत ताकतवर होती, बहुत ताकतवर। सेकेंड फ्रेंच का बड़ा होना इस चीज़ का परिचय कराता है कि ऐसे जातक किसी के अंदर कार्य नहीं कर सकते। थंब काफ़ी स्ट्रांग अवस्था में है, व्यक्ति कुछ ना कुछ अच्छा कर ही लेते हैं, अपने लाइफ का स्टार्टअप ले ही लेते हैं, स्टार्टअप लेके ज़िंदगी को उस मुकाम तक पहुंचा देते हैं जहां तक ये जाना चाहते हैं। थोड़ा अड़चने आती हैं, आगे कुछ और कंडीशंस आपके हथेली पर बहुत ही ज़्यादा अच्छे नहीं थे, तो उस एवज में कुछ अड़चने आएंगी, लेकिन आप उसको चीरते हुए फाड़ते हुए आगे निकल जाओगे, कुछ बड़ा कार्य ज़िंदगी पर कर लोगे। तो बढ़िया थंब है। समझदारी के रूप में थोड़ी कमी मैं देख पा रहा हूँ। प्रारंभिक समय से डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स को ये चीज़ दर्शाती है, मतलब ऐसे व्यक्ति एक अच्छे डिसीजन मेकर नहीं है, अच्छा निर्णय ज़िंदगी को लेकर ये नहीं ले पाते। इसके लिए आपको डिस्कशन करने की आवश्यकता पड़ेगी। किसी भी प्रकार के निर्णय को लेने से पहले डिस्कशन होना अति आवश्यक है। फिर देखिए यहाँ पर से आपकी लाइन्स है जो आपके इंट्रोवर्ट पर्सनालिटी को इंडिकेट करती हैं। व्यक्ति सबसे ज़्यादा घुलते मिलते नहीं है, सिलेक्टेड फ्रेंड होते हैं, काम बड़ी काम रखते हैं। ये सब लाइन्स है जो आपके बहुत अच्छाई के नेचर को बता रही है। इंसान बहुत अच्छे निसंदेह। बृहस्पति फिंगर छोटी सन की बड़ी, तो व्यक्ति गजब के हिम्मती टिंड कर रही है। जिस भी ईश्वर को आप मानेंगे उसके लिए आपके असीम श्रद्धा। और सारे फिंगर का अटैचमेंट आपके सैटर्न की तरफ मुड़ रहा है, मतलब बृहस्पति का भी और सन का भी। मेहनती भी है, ईश्वर के प्रति लगाव भी है, झुकाव भी है, और कोई ना कोई टैलेंट आपके अंदर डेवलप करेगा जिससे आप पैसे अर्न करोगे ज़्यादा। बुद्ध फिंगर बड़ी आगे चल के हो सकता है कि व्यापार में इन्वेस्ट करो, व्यापार से धन अर्जन की अच्छी खासी अवस्था मौजूद है, जहां पर से व्यक्ति व्यापार से धन कमा सकते हैं। सारे फिंगर लंबे खड़े हैं, जहां पर से ये आपकी अच्छी क्रिएटिविटी का परिचय कराती है। ऐसे ज़्यादातर काफ़ी क्रिएटिव होते हैं, ज़िंदगी को बड़े शानदार तरीके से जीने का ये प्रयास करते हैं। तो बहुत बढ़िया, सारे फर्स्ट फैलेंज बहुत अच्छे हैं। व्यक्ति के अंदर कुछ करने का एक जुनून है और ये लोग कुछ कर भी लेते हैं, कर भी लेते हैं। तो ये इनके फिंगर के विषय में था। अभी प्लैनेट्स पर मैं चलता हूं। तो बृहस्पति, बृहस्पति इनकी ठीक ठाक है, बहुत अच्छी नहीं मैं मानूंगा इसको, लेकिन कुछ पॉजिटिव इंडिकेशंस आपकी जो भी नेगेटिव इंपैक्ट है उसको दूर करने का पूरा कोशिश करती है। एक स्टार सा बन रहा है जहां पर से बृहस्पति के नेगेटिविटी को ये बहुत हद तक दूर कर रहा है। तभी तो आप विदेश चले गए, वहां पैसे कमा रहे हो, यही एक रीज़न था। लेकिन पारिवारिक समस्याएं, दाम्पत्य जीवन में समस्याएं, ये चीज़ बराबर बनी रही होंगी।
और उसके बाद कुछ इन लॉस से प्रॉब्लम सबसे आपका अच्छा पटता नहीं है, अच्छा बनता नहीं है, इस चीज़ का ये परिचय करा रही है। बाकी परोपकारी व्यक्ति है, किसी का मदद पड़ेगा, किसी के लिए भी आप करने के लिए तैयार रहते हैं, जिससे आपका अटैचमेंट होता है उसके लिए आप ज़रूर करना पसंद करते हैं। तो बढ़िया बृहस्पति तो नहीं मैं मानूंगा, इसके लिए उपाय करने की आवश्यकता है। बाकी यहाँ पर से दबाव है तो व्यक्ति गजब के मेहनती और भाग्य रेखा का पूर्णता साथ है जिंदगी के लास्ट तक, और विदेशी धरती से धन लाभ, सेटलमेंट के बड़े अच्छे योग थे जो कहीं ना कहीं आप ले रहे हैं धन लाभ। फिर देखिए यहाँ पर से एक लाइन ऑफ ये शुक्र वलय जैसी आकृति हमें दिख रही है, लेकिन ये थोड़ी डिस्टर्ब अवस्था में है, मतलब तीस बत्तीस साल की आयु तक मूड स्विंग की प्रॉब्लम्स रही होंगी। बाकी दो दो लाइन ऑफ एजुकेशन इंसान बहुत तेज तर्राक, बहुत तेज तर्राक, और एक जबरदस्त सूर्य रेखा, और आगे भी एक सूर्य रेखा के ब्रांचेस, यहाँ से भी देख लो एक प्रॉपर ट्रायंगल, और आगे भी एक सूर्य रेखा, ओवर टैलेंटेड व्यक्ति है, यहाँ से भी एक बन रहा है। मतलब व्यक्ति में टैलेंटेड, टैलेंटेड गजब के हैं, किसी भी चीज़ को सीखने समझने करने की जो क्षमता आपके अंदर है ना, ये बड़ी शानदार जानदार धमाकेदार है। मतलब सूर्य रेखा अगर आपकी अच्छी होता है तो समझना व्यक्ति बहुत ज़्यादा सक्रिय है और किसी भी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा आप डेडिकेटेड हो कि वो मुझे करना है। और एक लाइन से आपकी बन रही है, देखो ये भी प्रॉपर्टी के योग को दर्शा रही है। बाकी सन मरकरी बहुत अच्छी नहीं है, मरकरी तो फिर भी ठीक है, खड़ी लाइंस भी इंसान तेज तर्राक होते हैं, सूर्य बहुत अच्छा नहीं है जिसके एवज में समस्याएं, कार्य क्षेत्र को बनाने में ये भी प्रॉब्लम्स करता है, वरिष्ठ अधिकारीगण से प्रॉब्लम्स होता है, जो भी आपके साथ काम करने वाले व्यक्ति हैं वो पैर खींचने का कार्य करते हैं, और जो भी आपके बॉस होते हैं उनसे आपकी अच्छी बनती नहीं है। ये इस चीज़ का परिचय कराती है। हालांकि इसके लिए एक सिंपल सा उपाय है, मैं आपको देने का प्रयास करूंगा। बाकी लाइंस अच्छी हैं, टैलेंटेड हैं, किसी भी चीज़ को अच्छे तरीके से करना पसंद करते हैं, लेकिन सिर्फ आपके करने से नहीं होता। अगर अगला अगर उसको अप्रिसिएट नहीं करेगा उस कार्य को जो आप कर रहे हैं तो फिर कोई बेनिफिट नहीं। तो यहाँ पर से ये एक बेहद महत्वपूर्ण समस्या दिखती है ऐसे जातकों की ज़िंदगी पर कि सूर्य का खराब होना, मतलब आप में तेज तो है, सूर्य रेखा अगर अच्छी है तो, लेकिन अगर सूर्य खराब है तो व्यक्ति उस तेज का फल नहीं ले पाते। बाकी बुद्धि अच्छा है, बुद्धि काफ़ी अच्छी होती है ऐसे जातकों की, और दोनों मंगल बहुत बढ़िया, बहुत गजब, तो व्यक्ति बहुत एनर्जेटिक, किसी भी परिस्थिति में अपने आप को संभालना आपको आता है और संभाल ही लेते हैं बेसिकली। और मंगल का अच्छा होना आपके एनर्जी का परिचय कराती है, आपकी ज़िंदगी पर आपके हिम्मत का परिचय कराती है, जो कि गजब के हिम्मती है, गजब की हिम्मती, और प्रॉपर्टी वगैरह बना पाते, आगे डेवलप कर रहे हैं, उसको मैं दिखाऊंगा। फिर आपकी हार्ट लाइन अच्छी है, संतुलित दिमाग के हैं, पैसा पैसा जहन में चलता है, और मस्तिष्क रेखा भी काफ़ी अच्छी है, दिमाग के तो बहुत तेज़ व्यक्ति हैं। और हार्ट लाइन पे कुछ ट्रायंगल्स इस चीज़ का परिचय कराती है कि ऐसे जातक की नेगेटिविटी को दूर कर रही है प्राय। और यहाँ पर से देखो माइंड लाइन पे कुछ ट्रायंगल्स, तो मतलब दिल दिमाग के तो बहुत तंदुरुस्त है, अच्छी ट्रायंगल्स मौजूद है जहाँ पर से ये इसकी नेगेटिव चीज़ों को दूर कर रही है। बाकी बैलेंसिंग डिस्टेंस अच्छा है, दिल दिमाग के बहुत ज़्यादा तंदुरुस्त व्यक्ति हैं आप, बहुत ज़्यादा तंदुरुस्त व्यक्ति, नो डाउट।
फिर देखिए ज़बरदस्त आपकी चंद्रमा, और यहाँ पर से कुछ डिप्रेशन के लाइन है, तो व्यक्ति डिप्रेसिव हो सकते हैं। बाकी ये बड़ी यात्रा के योग थे जिंदगी पर, आगे भी यात्रा के योग बने हुए हैं, जहां पर से जिंदगी पर कुछ बड़ी बड़ी यात्राएं चलती हैं, विदेशी धरती से धन लाभ होता है और आप विदेश में हैं क्योंकि आपके हथेली पर वो अवस्थाएं मौजूद हैं। तो बढ़िया चंद्रमा, केतु पर्वत पे एक विष्णु आकृति आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है, ये भी कुछ यात्रा के योग आपके जिंदगी पर बने थे। ये सब भी बेसिकली यात्रा के योग है, कुछ ट्रायंगल्स भी हैं। और भाग्य रेखा बचपन से बहुत अच्छी नहीं थी, लेकिन आपके अठारहवें वर्ष के बाद सक्रिय थी और अट्ठाईसवें उनतीसवें के बाद तो गजब की भाग्य रेखा आगे चली थी। तकरीबन आपके पैंतालीसवें वर्ष के बाद प्रॉपर्टी के योग डेवलप्ड है, उसके बाद आपकी भाग्य रेखा बहुत शानदार है, तो निश्चिंत रहिए। सूर्य रेखा अच्छी है, कुछ ट्रायंगल्स यहाँ भी है, तो प्रॉपर्टी वगैरह बना पाओगे। आगे भी सूर्य रेखा डेवलप कर रही है और एक बुद्ध रेखा बन रही है, फिलहाल बहुत सक्रिय नहीं है, लेकिन होगी तो बेनिफिट। एक मनी ट्रायंगल जरूर बना रही है, जहां पर से कुछ पैसे आपके पास आ जाएंगे। जब तक ये बुद्ध रेखा पूरा क्लियर नहीं होगा तब तक इसके बेहतर फल देखने को नहीं मिलेंगे। एक और बन रही है, मतलब ऐसे जातकों का बुद्धि से जुड़ा हुआ कार्य होता है, बुद्धि विवेक से कार्य करके जिंदगी पर ये लोग कुछ बड़ा मुकाम हासिल अवश्य करते हैं। एक जबरदस्त आपकी शुक्र, जहां पर से कुछ आपके लग्जरी के प्रॉपर लग्जरी के योग, व्यक्ति लग्जरियस सुख को पाने के लिए हर वो संभव प्रयास करते हैं। कुछ स्ट्रेस के लाइंस थे, बाकी शुक्र बढ़िया पर्सनैलिटी कमाल की होती है, कमाल की। मनी मैनेजमेंट के अच्छे लाइंस तो व्यक्ति मैनेज पैसा कर लेते हैं बहुत ही आराम से, और प्रॉपर लग्जरी का सुख मिलता है। और यहाँ से भी दो तीन लाइंस हैं, तो लग्जरी के शौकीन है और लग्जरी के सुख आपको जिंदगी पर अवश्य ही मिलते हैं। शुक्र बढ़िया, अच्छी वाइफ मिलती है, अच्छे बच्चे होते हैं। शुक्र बढ़िया है, जिंदगी अच्छी बीतती है, लाख समस्या आ जाए फिर भी जिंदगी ठीक रहती है। ये फिश मैंने बता दिया, यहाँ पर से बना, और ये सब बेसिकली यात्रा के योग है जो कि जिंदगी पर आपके दिख रही थी हमें। चंद्र आपकी मंगल, जबरदस्त मंगल है, टेंशन के लाइन है, व्यक्ति जल्दी घबरा जाते हैं, लेकिन यहां पर एक स्टार बन रहा है जो आपको हिम्मत दे रहा है। बाकी एक जबरदस्त मंगल रेखा, आगे भी एक शानदार मंगल रेखा, ये भी शानदार मंगल रेखा, जबरदस्त जीवन रेखा, आयु दीर्घायु है, आयु को लेकर विशेष समस्याएं नहीं है, आयु अच्छी होती है इस केस में, व्यक्ति लंबा ही बसते हैं और विशेष आयु को लेकर टिप्पणी नहीं की जाती, उसका कोई मतलब भी नहीं बनता। मंगल अच्छा है, पराक्रमी है, स्टार बन रहा है, प्रॉपर्टी वगैरह बनाओगे और मंगल का गुण मिल रहा है, एनर्जी मिल रहा है, किसी भी कार्य को करने का एक असीम डेडिकेशन मिल रहा है, किसी भी कार्य को संपन्न करने की एक आदत आपके अंदर डेवलप करेगी, तो जबरदस्त मंगल है। तो ये था इनके हथेली का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे साथ इस तरह का दिखा के जानकारी पाना चाहते हैं, सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।